क्वेश्चन नंबर 35 की बात करें तो क्या दिया है कि 60 मेन जो है टोटल वर्क को 40 डेज में कंप्लीट कर लेगा। तो टोटल वर्क अगर हम आपसे पूछे तो 60 इंटू फोर्टी होना चाहिए, मतलब कि 2400। बहुत सही है। और क्या बोला है कि एक साथ काम करना स्टार्ट किया, बोल हर एक 10 दिन के अंतराल में 5 इंसान छोड़ दे रहा है, तो हमें बताना है कितने दिन में काम कंप्लीट होगा। अगर आप ऑप्शंस को ध्यान से देखें तो सब 40 से 50 के बीच में है, इसका मतलब 40 दिन तो लगना ही है, फिर उसके बाद हम लोग देख लेंगे। तो ये जो टोटल वर्क 2400 है कैसे हुआ होगा, पहला 10 दिन 60 लोग काम किया, नेक्स्ट 10 दिन 55 लोग काम किया है। अच्छा 55 इंटू साठ नहीं, 55 इंटू दस लिखना ना। फिर जो नेक्स्ट होगा 50 लोग काम किया है, फिर जो नेक्स्ट होगा उसमें 45 लोग काम किया है, फिर जो नेक्स्ट होगा उसमें 40 लोग काम करेगा। कितना दिन काम किया, एक्स डेज मान लेते हैं, यहाँ 100 नहीं 10 लिखेंगे। तो टोटल अगर हम यहाँ से यहाँ तक ऐड करें तो कितना होगा, देखिए 10 तो सब में ही कॉमन आ जाएगा, 60 एंड 50 मिल के 110 हो गया, प्लस 55 और 45, 60 एंड 50 हम 45 का साइन दे दिए, 60 एंड 50 मिल के हो गया आपका 110, 55 और 45 मिल के हो गया 100, ठीक है। अब प्लस फोर्टी एक्स तो है ही। यहाँ से देखें तो 210 को अगर हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2100 आ जाएगा, प्लस फोर्टी एक्स, इसका वैल्यू है 2400, तो जो चालीस एक्स का वैल्यू आ गया ये है 300, एक्स का वैल्यू कितना हो गया साढ़े सात, मतलब 7.5। तो जो टोटल टाइम लगना है 10 का 4 बार 40 और एक 7.5, सो आ गया है 47.5। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आना है वो 47.5 डेज में टास्क क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा हमने ब्रेक में क्यों किया, और आप सोच रहे होगे कि 40 तक क्यों किया, क्योंकि ऑप्शन में 40 तक ही दिया है। जब हम 40 तक पहुंचे तो हमें पता चला 2100 हो गया है, तो बाकी के काम को ये लोग क्या है साढ़े सात दिन में निपटा देगा। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे BEST PYQ का सोल्यूशन मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए सॉल्यूशन के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।